मिरांदे अभी आप बिल्कुल यंग हैं, बहुत लंबा आर्ट, एक अच्छा बड़ा करियर आपके सामने है और मैं जब आपके पारे में पढ़ रहा था तो मैंने देखा कि आवार्ड्स को मिलने का सिल्सिला भी शुरू हो गया है तो जब आवार्ड्स के मिलने का सिल्सिला शुरू होता है तो कई सारे सपने भी जगते हैं, क्या हैं आपके सपने? जी अवार्ड्स जब मिलते हैं तो डिफिनिट्ली बहुत अच्छा लगता है क्योंकि आपके काम की सरहना हो रही है आपका काम अप्रीशियेट हो रहा है You are getting the credit and the credibility both तो एक बहुत ही अच्छी फीलिंग है जब आपको awards देते हैं या आपको appreciate करते हैं But जो मेरा सपना है वो एक तो ये है कि मेरा जो God gift है My music, my voice वो मैं जादा से जादा लोगों तक पहुंचा पाऊं क्योंकि मुझे काफी सारे लोगों ने बुला है कि आप जब गाती हैं तो हमारे दिल को छूता है तो ये जो कुछ लमहे का connection में उनके साथ बनाती हूँ मेरे music के थूँ वो मैं जादा लोगों के साथ कर पाऊं और भले ही वो चंद मिंटों के लिए या चंद लमहों के लिए हो बट मैं उनके दिल में जहन में एक छाप छोड़के जाओ और उनके दिल को थोड़ा सा सुकून दे जाओ तो ये एक सपना है और दूसरा सपना ये भी है कि मेरा जो connection है music के साथ जब मैं गाना गाती में तो वो बहुत fraction of seconds में एक divinity का अभास होता है you know it's not like a constant feeling कि आप पूरा टाइम जब गा रहे हो तब आपको वो connection feel होता है तो अईसा कभी-कभी होता है कि you become the music आपके through music हो रहा है और आप मैं नहीं रहता वो eye just dissolves in music so I think that is something that every musician or singer tries to achieve artist I would say not just musicians and singers but every artist tries to achieve that divinity through their craft so that's also one of my dreams कि वो जो divinity का connection है वो मैं कुछ लंहों से थोड़ा सा लंबा-लंबा-लंबा करके जादा उसको जी सकूँ सूफी का एक पक्ष रह गया है भी आपकी गाईकी का तो मैं गुजारिश करूँगा कि कुछ ऐसा सुनाएं सूफी संगीत से जुड़ा हुआ जो आपको अच्छा लगता हो जी बिलकुल एक पंजाबी सूफी गाना है जो कि मैं आपको सुनाना चाहूंगे कागा सब तन खाईयो मोर चुन चुन खाईयो मास कागा सब तन खाईयो मोर चुन चुन खाईयो मास दोने नामत खाईयो मोहिपिया मिलन कियास निमे जाणा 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 जाणा जो गीदे नाल में रांजा रांजा कर दीने में आपे रांजा होए रांजा रांजा कर दीने में रांजा रांजा कर दीने में आपे रांजा होए रांजा में विच में रांजे विच मैंनु हीर नाखो कोई मैंनु हीर नाखो कोई निमे जाणा निमे जाणा निमे जाणा निमे जाणा जाणा जो कीदे नाल में मिरांदे हम आपको शुब कामनाए ने इस इंट्रिव्यू को खत्म करें उससे पहले एक गुजारिश है और गुजारिश है कि चुकि सारी फर्माईशे मेरी हो गई तो संभवता जो कुछ आप सुनाना चाहती रही हो वो छूट गया हो तो कोई ऐसी चीज जो आप सुनाना चाहती है रागिरी के सब्सक्राइबर इसको रागिरी के दर्शों को जरूर सुनाइए ये मंच अब आपका है तैंक यू शुवेंदर जी डेफिनिटली मैं सुनाना चाहूंगी एक बहुत ही खूबसूरत चीज जो सावन के उपर है आपको सुनाना चाहती है अंब बात ले डोला अंब बात ले डोला रख देने हर बाद आई सावन की बहार रे अंब बात ले डोला रख देने हर बाद आई सावन की बहार रे आई सावन की बहार रे अंब बात ले डोला अपने महले वामा गुडिया खिलत थी सही आके आए कहा आज दे एरी सकी गुडिया खिलने न पाए सही आने भेजे कहा आज रे अंब बात ले डोला क्या कहने हैं और बहुत बहुत धन्यवाद मिरांदे आपने हमारे ले समय निकाला और धेर सारी शुब कामना है जैसा मैंने कहा था कि आपका जो ये संगीत पक्ष है वो और सशक्त हो आपके अंदर जो अलग-अलग संगीत की जो अलग-अलग विधाएं हैं उनको जो आपका अप्रोच करने का तरीका है वो और मजबूत हो हमारी तरफ से धे सारी शुब कामना है थांक यू थांक यू सो मच वन्स अगेन शिवेंदर जी कि आपने इतने अच्छे प्लाटफॉर्म पर मुझे बुलाया मुझे सम्मान दिया और विरी म्यूजिक को सुना तो थांक यू सो मच वन्स अगेन फॉर हाविंग मी इंवाइटिं मी और राग गिरी और थांक यू फो यू विश्ज आपके ब्लेसिंग्स के लिए शुक्रिया और मैं राग गिरी को भी अपनी शुब कामनाए देना चाहूंगी कि ये मंच बहुत बहुत आगे बढ़े और हम जैसे कलाकारों को इसका मौका मिले थांक यू सो मच ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राय रखें इसके अलावा राग गिरी को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानि नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा आप वक्त हो तो तुरन देखें नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं हम आपको बता दें कि राग गिरी भारतिय शास्त्रिय संगीत के बारे में जागरुकता फैलाने का एक मंच है जो एक रेजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खास तोर पर ये मुहीम चला रहे हैं जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे